हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज आपको 30 प्लस से भी ज़्यादा कंप्यूटर Knowledge के मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यू बताने वाला हूँ, जो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगी उसके लिए इम्पोर्टेंस रहने वाला है। और अभी अभी GETCO, PGVCL और GSECL में जो विद्युत सहायक जूनियर इंजीनियर की रिक्वायरमेंट आई है, उसके साथ ही GSECL plant attendant के भी रिक्वायरमेंट है, उसके लिए ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंस रहने वाला है, क्योंकि उसके सिलेबस का एक टॉपिक है Computer Knowledge, जिसके 10 मार्क रहने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो बनाने का मकसद एक ही है कि कई कबार कई सारे दोस्तों 3-4 मार्क्स की वजह से कट ऑफ में नहीं आ सकते, तो ये वीडियो उन सभी के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंस रहने वाला है। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहे। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट भी करिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम एमसीक्यू देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट एमसीक्यू है, which one is the current fastest super computer in India. India में इनमें से कौन सा सुपर कंप्यूटर है? तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा वो सी है, सहस्रा टी, जो हमारा सुपर कंप्यूटर है इंडिया में। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the first word processor application. इनमें से कौन सी पहली वर्ड एप्लीकेशन है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, वर्ड स्टार है वो हमारी पहली फर्स्ट वर्ड एप्लीकेशन है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, one terabyte one T B is equal to, one T terabyte is equal to कितना होता है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है D, one zero twenty four G B gigabyte जितना होता है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is volatile memory in a computer system. Computer system में इनमें से कौन सी वोलेटाइल मेमोरी है? तो यहाँ पे हमारे सामने चार ऑप्शन है, इसमें से सेकंड ऑप्शन यानी बी ऑप्शन है रैम, जिसे रैंडम एक्सेस मेमोरी बोला जाता है। सी ऑप्शन है ROM, read only memory, only read करने के लिए। तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा B, RAM, random access memory, जिसे रीड राइट मेमोरी भी बोला जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which operating system is developed and used by Apple I N C. Apple I N C इनमें से कौन सी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करती है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, I S O है वो सिस्टम एप्पल है वो यूज़ करती है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which one programming language is exclusively use for artificial intelligence, जिसे एआई भी बोला जाता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट। तो यहाँ पे हमें चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सी लैंग्वेज एक्सक्लूसिवली यूज़ करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, प्रोलॉग है वो हम यूज़ करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the first web browser invented in 1990? 1919 में इनमें से कौन सा फर्स्ट वेब ब्राउज़र इन्वेंट हुआ था? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, नेक्सस है वो हमारा आंसर होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, first computer virus is known as, जो पहला कंप्यूटर वायरस है उसे क्या बोलते हैं? तो हम यहाँ पे हमारा आंसर है बी, क्रीपर वायरस है वो हमारा फर्स्ट कंप्यूटर वायरस है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, firewall in computer is used for, computer में हम फायरवॉल का यूज़ क्यों करते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है ए, सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए हम फायरवॉल का यूज़ करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not an operating system, इनमें से कौन सी ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, क्योंकि सी है वो एक लैंग्वेज है, वो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। लिनक्स है, मैश है, डी ओ एस है, वो सब हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, number of layers in the O S I open system interconnection model, तो कितने लेयर्स होते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, सेवन लेयर होते हैं ओ एस आई में। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1024 bit is equal to how many bytes, इनमें हमारा आंसर होगा बी, 128 बाइट्स होता है। 1024 bit is equal to 128 byte. उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of Microsoft Office located, Microsoft Office का जो लोकेशन है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, वॉशिंगटन में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का हेडक्वार्टर है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, dot G I F is an extension of G I F, तो यहाँ पे हमारा आंसर है ए, इमेज फाइल है, डॉट जी आई एफ है वो इमेज फाइल के एक्सटेंशन है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the first fully supported 64 bit operating system, इनमें से कौन सी fully supported 64 bit operating system है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, लिनक्स है वो 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है फुल्ली सपोर्टेड। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer hard disk was first introduce in 1956 by, 1956 में कंप्यूटर की जो हार्ड डिस्क इंट्रोड्यूस हुई थी वो किसने बनाई थी? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, आईबीएम ने क्रिएट किया था। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following is not a web browser? इनमें से कौन सा वेब ब्राउज़र नहीं है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, फेसबुक है वो वेब ब्राउज़र नहीं है। डब्ल्यू डब्ल्यू डी, मोसिक्सी एंड नेटस्केप नेविगेशन वो सब हमारे वेब ब्राउज़र है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in computer world Trojan refer to, computer की भाषा में ट्रोजन किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है बी, मलवेयर को हम ट्रोजन कहते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is a programming language? इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है? तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा B, H T M L, hyper text markup language. यहाँ पे ए है एच टी टी पी, तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल जिसे बोलते हैं। तो हमारा आंसर होगा B, H T M L, hyper text markup language, जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which computer program converts assembly language to machine language? Assembly language में से मशीन लैंग्वेज में कंप्यूटर जो कन्वर्ट करता है उसे क्या बोलते हैं? तो ये हमारा आंसर है यहाँ पे सी, उसे हम असेंबलर बोलते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which protocol is use to receive email? जब हम ईमेल को रिसीव करते हैं तो कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है B, P O P three, POP three का हम यूज़ करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year at the rate sign was first chosen for its use in email address? किस ईयर में first at the rate sign हम यूज़ की थी? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, 1972 में एट द रेट साइन का हमने यूज़ किया था। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is also known as the father of Indian super computing? इनमें से कौन सा है जो इंडियन सुपर कंप्यूटिंग का फादर कहलाता है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, जयंत नार्लिकर है, जिसे हम इंडियन सुपर कंप्यूटिंग के पिता कह सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a computer use which type of number system to calculate and to store data? Computer है वो कौन सी नंबर सिस्टम यूज करता है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, बाइनरी नंबर सिस्टम को यूज करता है, जिसके ओनली टू डिजिट है, zero and one. Decimal number system का बेस है टेन, ऑक्टल नंबर सिस्टम का एट है और हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम के लिए सिक्सटीन है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the extension type of the Excel 2007 files? 2007 जो एक्सेल की फाइल है उसका एक्सटेंशन क्या है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है B, dot X L X हमारा सही आंसर होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the basic units of a Excel spreadsheet where we enter data is called. जब हम एक्सेल स्प्रेडशीट क्रिएट करते हैं तो उसके डेटा हम कहाँ पे एंटर करते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा सी, वो हम सब सेल में एंटर करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the maximum number of rows supported by Excel 2003 spreadsheet. 2003 की जो एक्सेल स्प्रेडशीट है उसमें मैक्सिमम नंबर कितने सपोर्ट होते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, 65,536 उतने नंबर हम रो में मैक्सिमम लगा सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो maximum number of row support by Excel 2007 spreadsheet. 2007 spreadsheet में हम कौन से नंबर लगा सकते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, 1048576 जितने हम रो में नंबर लगा सकते हैं मैक्सिमम नंबर। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the maximum size of a Word document created. जब वर्ड डॉक्यूमेंट हम क्रिएट करते हैं तो उसकी मैक्सिमम साइज क्या है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है बी, थर्टी टू एम बी जितना हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which key combination is use to minimize all open window and display in the screen. जब स्क्रीन, स्क्रीन पे हमें कोई भी कितनी एक साथ कितनी ज़्यादा डिस्प्ले होती है तो उसको हम मिनिमाइज कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, कंट्रोल डी दबा के हम सबको एक साथ मिनिमाइज कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many users can access a share folder simultaneously from a Window XP machine. X, Window XP machine में हम फोल्डर को साइमल्टेनियसली कितने यूज़ कर सकते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, 15 हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which key combination is use to close a open application in window machine. Window machine में जब हमारी एप्लीकेशन ओपन होती है तो हम उसे किस, किस, किसे बंद कर सकते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, अल्टर प्लस एफ फोर, जिसे हम बंद कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the latest release of Windows client operating system. इनमें से कौन सी विंडो की क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम है लेटेस्ट? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, विंडो 10 है वो सबसे लेटेस्ट सिस्टम है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which function key needs to be press during reboot to enter in safe mode of a window machine. Window machine में हम रिबूट करने के लिए कौन सी की सेफ मोड में यूज़ करते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है ए, एफ एट हम यूज़ करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Linux is an example of. Linux को इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है सी, ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल है।
उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which key combination is use to permanently delete a file और फोल्डर। फाइल और फोल्डर को परमानेंट डिलीट करने के लिए इनमें से कौन सी की का हम यूज़ करते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है ए, शिफ्ट प्लस डिलीट, तभी हमारी फाइल होगी वो परमानेंट के लिए डिलीट हो जाएगी। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not a computer language. इनमें से कौन सी लैंग्वेज है वो कंप्यूटर के लिए नहीं है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है बी, लोटस है वो कंप्यूटर के लिए लैंग्वेज नहीं है, बेसिक लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस है और जावा भी है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is use for making presentation file from Microsoft Office package. Micro Office soft package है उसमें हम प्रेजेंटेशन के लिए कौन सी फाइल यूज़ करते हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है डी, एम एस पावर पॉइंट का हम यूज़ करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको 38 मोस्ट इम्पोर्टेंट Computer Knowledge के एमसीक्यू बताए हैं, उस हम इसका दूसरा पार्ट भी लेके आएंगे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.